इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 165 वाट का solar panel से हम कितने एम्पियर तक की Battery को चार्ज कर सकते हैं और 165 Watt solar जो है वो एक दिन में कितना करंट बनाता है। ये सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। 165 वाट का जो solar panel होता है वो लुमिनस कंपनी ज़्यादातर बनाती है इस solar panel को और बहुत सारे लोग इस solar panel को परचेज भी करते हैं। तो इस वीडियो में हम इस solar panel के बारे में डिटेल बताने वाले हैं कि, कि इस solar panel से हम कौन-कौन सी Battery को चार्ज कर सकते हैं और ये solar panel जो है एक दिन में कितना करंट बनाता है। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और ये वीडियो अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर पहली बार आए होंगे तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहते हैं देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। देखिए गाइस, सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि 165 वाट जो solar panel है वो हर घंटे कितना करंट बनाता है, कितना एम्पियर जो है आउटपुट सप्लाई देता है। प्रैक्टिकली अगर हम बात करें तो कंपनी कहती है कि 8 एम्पियर समथिंग ये आउटपुट सप्लाई देगी, लेकिन कभी भी ये प्रैक्टिकली अगर आप टेस्ट करोगे तो उतना एम्पियर नहीं देगा, क्योंकि बहुत सारी एफिशिएंसी जो है वो माइनस हो जाती हैं। हर solar panel का एक एफिशिएंसी होता है, किसी का 80% होता है, किसी का 90% होता है। तो अगर थ्योरेटिकली लिखा हुआ है कि वो 8 एम्पियर आउटपुट सप्लाई देगा और लिखा भी होता है कि 8 एम्पियर के आसपास में सप्लाई देगा, लेकिन अगर हम एफिशिएंसी माइनस करें 80% तो हमारा solar panel जो है 6.4 एम्पियर आउटपुट सप्लाई देगा प्रैक्टिकली। और ये चीज़ क्लियर भी है, अगर तेज़ धूप निकलता है तो 6.4 एम्पियर ये आउटपुट देगा और ये चीज़ एकदम 100% श्योर क्लियरली है। आप प्रैक्टिकली भी अगर टेस्ट करोगे तेज़ धूप में तो इतना एम्पियर आपको दिखेगा ही दिखेगा। तो अब हमें देखना है कि कौन सी Battery जो है 6.4 एम्पियर से चार्ज हो सकती है। इसके लिए आप चाहें तो डेढ़ सौ एम्पियर की भी कोई इन्वर्टर Battery का भी इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर दोस्तों हम आपको डिटेल में बता रहे हैं। देखिए गाइस, जो भी आपको Battery का इस्तेमाल करना है, देखिए गाइस, तो पहले आपको ये जानना होगा कि कौन सी Battery कितने एम्पियर से चार्ज हो सकती है। तो उसके लिए हम आपको ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस में फॉर्मूला भी बता चुके हैं। अगर आपके पास कोई सी ट्वेंटी Battery है तो उसको जितने एम्पियर की Battery है उसको आपको ट्वेंटी से डिवाइड कर देना है। अगर आपके पास सी टेन Battery है तो वो जितने एम्पियर की है उसको टेन से डिवाइड कर देना है। सपोज आपने डेढ़ सौ एम्पियर की कोई सी ट्वेंटी Battery रखा हुआ है, मतलब कि इन्वर्टर Battery रखा हुआ है, तो डेढ़ सौ एम्पियर की है तो डेढ़ सौ को डिवाइड करना है ट्वेंटी से, क्योंकि वो सी ट्वेंटी Battery है। अगर आपके पास डेढ़ सौ एम्पियर की कोई सी टेन Battery है तो डेढ़ सौ एम्पियर है तो इसलिए डेढ़ सौ को डिवाइड करना है हमें टेन से। तो जितनी भी, तो आपका जो आंसर निकल के आएगा उतनी ही एम्पियर से आपकी Battery चार्ज हो सकती है। यहाँ पर डेढ़ सौ एम्पियर को अगर हम टेन से डिवाइड करते हैं तो आंसर निकल के आता है पंद्रह, मतलब कि हमारी Battery जो है वो पंद्रह एम्पियर से चार्ज हो सकती है। तो इसी तरह से आपको निकालना है, जो भी आप Battery यूज़ करना चाहोगे तो आपको देखना है। सपोज हम मान के चलते हैं कि अगर हमारे पास कोई सौ एम्पियर की सी ट्वेंटी Battery है तो अब हम इसका कैलकुलेशन अगर करेंगे तो यहाँ पर आंसर निकल के आता है पाँच, मतलब कि ये Battery जो है पाँच एम्पियर से ही चार्ज होगा। तो पाँच एम्पियर से ज़्यादा ही हमारा solar panel आउटपुट दे रहा है, सिक्स पॉइंट फोर एम्पियर दे, तो हम इस Battery को कनेक्ट नहीं कर सकते हैं।
वही अगर हमारे पास 75 एम्पियर का कोई सी टेन battery है तो हम उसको ईजिली चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि 75 एम्पियर का जो सी टेन battery अगर हम कनेक्ट करेंगे, उसका कैलकुलेशन हम निकालेंगे तो उसका कैलकुलेशन हो जाता है 7.5। तो वो मतलब कि वो 7.5 एम्पियर से चार्ज हो सकता है ईजिली। तब हम उसको आराम से अपने 165 वाट के solar panel से कनेक्ट कर सकेंगे। अब यहाँ पर अगर आप कोई इन्वर्टर battery का इस्तेमाल कर रहे हो तो मैं आपको क्लियर सब कुछ समझा दूं कि आपके पास 135 एम्पियर का इन्वर्टर battery होना चाहिए। 135 को अगर हम 20 से डिवाइड करते हैं तो 6.75 एम्पियर निकल के आता है। मीन्स कि 135 एम्पियर की battery हमको ईजिली चार्ज कर सकते हैं अगर हमारे पास कोई इन्वर्टर battery है तब ही। अगर हम कोई solar battery को चार्ज करना चाहते हैं तो मिनिमम 75 एम्पियर का होना चाहिए और इन्वर्टर battery की बात करें तो 135 एम्पियर की इन्वर्टर battery होनी चाहिए। उसके ऊपर अगर हम चाहे तो 150 एम्पियर की भी लगा सकते हैं, 200 एम्पियर की भी लगा सकते हैं, तीन ढाई सौ एम्पियर, दो सौ अस्सी एम्पियर, जितनी भी एम्पियर की battery आती है उससे ऊपर का हम कोई भी battery चार्ज कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यही है कि जितनी बड़ी battery हम चार्ज करेंगे उतना ही ज़्यादा समय लगेगा। अब कोई solar battery चार्ज कर रहे हैं तो 75 एम्पियर से कोई ऊपर का ही होना चाहिए, या तो 75 एम्पियर का हो या फिर 100 एम्पियर, 150 एम्पियर, 200 एम्पियर, कोई भी battery हो चलेगा, लेकिन 75 एम्पियर से नीचे का नहीं होना चाहिए। अब हम आपको बताते हैं कि 165 Watt solar panel जो है एक दिन में कितना करंट बनाता है। अभी गर्मी के सीजन में क्या होता है, सुबह 7 बजे से धूप तेज हो जाता है और इवनिंग के लगभग 5 बजे तक धूप रहता है। तो यहाँ पर 10 घंटा धूप जो है ईजिली अगर हम देखें तो 10 घंटा हमारा solar panel वर्क करेगा। अब ऐसा नहीं है कि हर घंटे 6.4 एम्पियर मिलेगा ही मिलेगा, किसी घंटे में सुबह का टाइम में एम्पियर कम हो जाता है और शाम का टाइम में भी एम्पियर हमें आउटपुट कम मिलता है। तो इस वजह से अगर हम एवरेज मान के चलें 5 एम्पियर भी अगर हमें हर घंटे मिलता है आउटपुट, तो यहाँ पर 50 एम्पियर एक दिन में करंट हो जाता है। अगर 5 एम्पियर मिलता है तो 10 घंटे अगर हम लगातार हम अपनी battery को चार्ज करते हैं या फिर लगातार हमारा solar panel करंट बनाएगा तो 50 एम्पियर करंट ये ईजिली एक दिन में बना देगा। ठीक है, ये हम एवरेज के तौर पर बता रहे हैं। अगर हर घंटे 6 एम्पियर भी बता रहा है तो यहाँ पर 60 एम्पियर ईजिली करंट बना देगा। तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको समझा दिया। I hope कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें। आपके एक कमेंट से ही हमें एक नया टॉपिक मिलता है। आपके कमेंट पर ही हम ज़्यादातर वीडियोस बनाने की कोशिश करते हैं। तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।